टूटम टुट अटिटिटेव्साइटियाच आपाट कीव Зап Thunder को की में सबस्फिसंग इससे मुझा ते होडर आसे त्रूटी मोडे का त्रसेट गया हम इस याड के लिका शुम्टल के पीडिशिया क्रुंब क्लियर करें तो चली शिरू करte मैं बेजिगें से लोडर m sale order processing actual में होता क्या है जैसे अभी सामने वाली party ने हमें कोई order दिया है ठीक है उसके against में फिर हमें sale bill pass करना है अगर उसने कुछ reject किया है तो sale return आएगा हमारे पास otherwise फिर हमारी payment party सामने वाली हमें कर देगी ठीक है तो यह पूरा एक process है इसको हम सेहल आड़ले बहुते हैं बीजी के अंदर बिजी पर चली शुरू करते हैं बीजी इाल योडल्य प्रोस्तिरिंग है सभसे पहले आपको जाके है administrator में configurations में features option में features option में जाने के बाद आपको जाना है inventory पर इन्वेंटरी पर जाने के बाद enable order processing को आपको active करना है active करने के बाद यहां पर कुछ options आएंगे options for the order processing में यह कुछ consolidate restrictions के लिए आपको पूछेगा consolidate item while packing from order order पर पक करने से पहले हमें इम एक तिक कर सकते हैं Rust incredibly living without order अगर हमें sale और 그게 बायर restrict करना है तो आप यहां सब्सक्राब RSK करना your AND अगर हम यहां चारे के हमारे जो अधर हम बनाए उसमें हम तो उसमें कोई चेंजिस ना हो तो इसे हम Restrict कर सकते हैं ऐसे हम order ernsting मैं purchase की बात कर ले पर्टेज मैं भी कर सकते हैं मैं अभी Jen हडा हूं क्यूंकि मुझे सेल पर करना है Auto create ad duda obhra reference अपने ब cab होतार है reference ठीक है और pending till voucher date हमें दिखाता ह RJ दका है शो करे की पर आने के बाद आपको आना है पर आने के बाद मैं में आपको रखना है किस देट में आप trust करया वह आप issue the movie Mand a क्शाश्चुत दे गात दिल के अनिया हिस्याओं ou 01 का ची कया टाइप में आप सेल बना सकते हैं यहां पर अगर आपका इसको सेव करेंगे उसके बाद आप यहां पर पार्टी करेंगे किस पार्टी से आपको ओडर मिला है अगर रखेंगे अन्रेजिस्टर यहां पर रखेंगे इसको सेव कर देते हैं ठीक है इस टोर हमारा मैं इस्टोर में मैंटिंग कर रहे हैं अगर आपके पास बना हुआ है तो ठीक है नहीं तो अदर्वाइज आप पहले से पर्चेस करके क्रियेट रखेंगे ठीक है कितने कौन्टिटी ता आपको ओडर मिली है ठीक है उसके बाद भ Students سब्सक्राइब है इसको सेकी करींगे यह हमारा से लोडर हो गया है मतलब एक्टि हो गया है उसके बाद आपको करना है तो आप आ जाएंगे सेघ्द वाउचर पर एड पर आएंगे घ्रिक है यहाँ पर औपना i the Channel नेंगेißtैना आपको Congratulations आपने पार्टी नेम लिया था मौन पार्टी नेम लेंगे आइटम के आने के बाद आपको आइटम चूज नहीं करना है यहां पर आपको F11 की प्रेस करनी है जो आपने सेल ओडर दिया था सू01 वो आपको यहां पर शो कर रहा होगा इस पर आप किलिक करेंगे बाइडिफर्वल्ट सारी डिटेइल अपने हाप आप आजयेंगी आप इसे यह सकते हैं उसके बाद से बाद सेव करेंगे इसके इसके बाद दुबारा फ़्तू फ्तू नियूँ रैफरेंस जनरेट करे लिए ठीक है पिनिस रेसी डिटेल यहाँ पर पूरी आजएगी सको आप रोस कर सकते हैं उसके बाद अब अगर पेमें रिसीव हो गई आपको तो रिसीव कर सकते हैं अगर उसने रह्म पीस तो आप यहां से वोचर नंबर जो था हमारा ठीक है उसके बाद यहां पर यहां पर book select कर लेंगे जो भी item था आपका कितने piece आपके वापिस हो गए है वो आप यहाँ पे डालेंगे ठीक है then F2 प्रेस करेंगे उसके बाद दुबार से F2 प्रेस करेंगे method में adjustment लेंगे reference number 3 डालेंगे जो अपने first time लिया था sale कर दे time और save कर देंगे यह हमारे refund हो गए उतने piece हमें accept हो गए है उसके बाद at the last transition हमारी बच्टी है received party से receive कर लेंगे payment ठीक है मोहन यहाँ पे credit होगा party name choose कर लेंगे 18,000 रुपे से जो pending amount रह रहा है हमारा then हम इसको save करेंगे method में adjustment डाल सकते हैं F3 करके pass कर सकते है then save हो जाएगा otherwise अब यहाँ पे अगर आप detail देखा चाते हैं तो यहाँ पे detail आती है quotations and order processing में sale pending order processing में आप sale order pending देख सकते हैं सारे items के लिए अभी तो कोई pending नहीं है मैं एक bill डाल के आपको check करा देता हूँ यहाँ पे क्या detail दिखाएगा sale order ले लेते हैं एक same party से वापिस मैंने डाल दिया SO01 ठीक है 01 पहले से लिया हुआ है मैंने इसलिए 4 डाल देता हूँ sale Mohan ठीक है books के लिए 10 पीस F2 करके save करती है अब आप चेक कर सकते हैं पे detail display पे आके sale order pending में one items books के लिए pending details status चेक कर रहे है यहाँ पे मुझे 10 दिखा रहा है अगर यह clear हो गया है अगर इसके against में कोई sale voucher पास नहीं हुआ तो आप यहाँ से F4 की प्रेस करके यहाँ से clear कर सकते हैं ठीक है यहीं से clear हो जाएगा otherwise इसके against में अगर कोई sale हुआ है तो same procedure आपको repeat करना पड़ेगा जो भी हमने sale order processing के लिए किया है तो यह था हमारा sale order processing in business software हमारे साथ जुड़े रही है हमारी वीडियो को लगातार देखते रही है और share करना लाइक करना और subscribe करना न बुले और साथ में bell बटन को क्लिक करना न बोले ताकि हमारे आने वाली वीडियो आपको time to time मिलती रहे have a good day, thank you so much, bye bye